जीव जनन कैसे करते हैं? How do organisms reproduce. कक्षा 10वीं का चैप्टर नंबर 8 है जो CBSE term 2 syllabus में आता है। देखिए, अक्सर आपने देखा होगा कि सभी जीव जो हैं वो अपने जैसे बच्चे या संतान पैदा करते हैं। इसी प्रक्रिया को जनन प्रक्रिया कहा जाता है, जिसकी परिभाषा होगी वह प्रक्रिया जिसके द्वारा जीव अपने जैसे दिखने वाले नए जीव या फिर संतान, जिसको हम संतति भी कहते हैं, उत्पन्न करते हैं, उसे जनन कहते हैं। तो जनन एक प्रक्रिया है जिसमें नए जीव उत्पन्न किए जाते हैं अपने जैसे ही। जैसे कि आपको इस चित्र में दिख रहा होगा, शेर का बच्चा है, मुर्गी का बच्चा है, भेड़ का बच्चा है और हिरन का बच्चा है, जो अपने पेरेंट्स जैसे ही दिखाई देते हैं। अब सवाल आता है कि जनन क्यों आवश्यक है? देखिए, जनन अपनी प्रजाति को विलुप्त होने से बचाने के लिए जनन जरूरी होता है। अगर एक संपूर्ण प्रजाति के जीव जनन नहीं करेंगे तो वह प्रजाति पृथ्वी से विलुप्त हो जाएगी। मान लीजिए कोई भी एक प्रजाति है जो जनन करना बंद कर देती है, अगर जनन करना बंद कर देगी तो इन फ्यूचर उनके संतान नहीं होंगे, संतान नहीं होंगे तो वो प्रजाति धीरे धीरे विलुप्त हो जाएगी। तो इसलिए जनन करना आवश्यक है। अब सवाल उठता है कि जनन प्रक्रिया की शुरुआत कहाँ से होती है और यह कैसे होती है। देखिए, इसका जवाब है कि हमारे जीवन में या किसी भी प्राणी का, पौधे का जो जीवन है वो एक कोशिका से शुरू होता है। ये आपको एक कोशिका दिखाई दे रही है। कोशिका के अंदर एक केंद्रक होता है, केंद्रक के अंदर डीएनए पाया जाता है और असल में डीएनए का जो फुल फॉर्म है, पूर्ण रूप है, वो होता है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल। ये अक्सर पेपर में पूछा जाता है। डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल इसका पूर्ण रूप है। और केंद्रक के अंदर डीएनए नहीं मिलता, उसके अंदर क्रोमेटिड पदार्थ मिलता है। क्रोमेटिड पदार्थ से गुणसूत्र बनते हैं। गुणसूत्र डीएनए का बना होता है और डीएनए जो है वो जीन का बना होता है। ठीक है, तो जो क्रोमेटिड पदार्थ है हम कह सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं डीएनए से मिलके बनता है। तो जो जनन प्रक्रिया होती है उसके अंदर पहला चरण होता है डीएनए की प्रतिकृति बनना। मतलब जो एक डीएनए होता है उसकी दो कॉपियां बनती हैं, उसको कहा जाता है डीएनए प्रतिकृति। हिंदी में इसको डीएनए कॉपी कहा जाता है। तो ये पहला चरण है जनन प्रक्रिया का, सबसे पहला चरण है कि जो केंद्रक के अंदर डीएनए है वो अपना डुप्लीकेट बनाएगा, मतलब एक डीएनए से दो डीएनए बनेंगे। उसके बाद क्या होता है, दूसरे चरण में जो केंद्रक है वो विभाजित होना स्टार्ट हो जाता है। केंद्रक का विभाजन, जो केंद्रक है वो विभाजित होगा।
और केंद्रक के विभाजित होने के बाद वो जो कोशिका है वो कोशिका दो हिस्सों में बट जाती है, कोशिका का विभाजन हो जाता है और कोशिका के विभाजन से ही जनन प्रक्रिया जो है वो स्टार्ट होती है, शुरू होती है। तो इस तरह से सबसे पहला चरण यही होता है जनन प्रक्रिया में। सबसे पहले डीएनए की कॉपी बनेगी, डुप्लीकेट डीएनए बनेगा, उसके बाद केंद्रक का विभाजन होगा और उसके बाद कोशिका का विभाजन होकर दो नई कोशिकाएं बन जाएंगी। ये होता है जनन प्रक्रिया की शुरुआत। अब जो डीएनए है, डीएनए में ऐसा क्या होता है? देखिए, डीएनए में प्रोटीन संश्लेषण की सूचना होती है जिसकी मदद से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में गुणों का स्थानांतरण होता है। आपने अक्सर देखा होगा कि जो गुण है, पेरेंट्स के गुण बच्चों में मिलते हैं, तो उन गुणों का जो ट्रांसफ़र होता है वो डीएनए की मदद से होता है। अब जब डीएनए की कॉपी होती है तो वो एग्जैक्ट कॉपी नहीं हो पाती। अगर आप ध्यान से देखेंगे, जो हिस्सा मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये हिस्सा और ये हिस्सा आप मिला के देखिए, यहाँ पर ये हल्का ग्रीनिश कलर है और यहाँ पर हल्का सा पिंक कलर है। वहीं एक ये वाला हिस्सा देख लीजिए, ये हिस्सा और ये हिस्सा, यहाँ पर थोड़ा सा फर्क है। इसका मतलब ये हुआ कि जब डीएनए की कॉपी होती है, जब डीएनए का डुप्लीकेट डीएनए बनता है, डीएनए प्रतिकृति जब बनती है, उसके अंदर कुछ त्रुटियां आ जाती हैं। डीएनए प्रतिकृति बनते वक्त कुछ त्रुटियां आ जाती हैं, मतलब कुछ एरर्स आ जाते हैं, एग्जैक्ट कॉपी नहीं हो पाती, थोड़ा सा बदलाव आ जाता है, जिनसे जीवों में विभिन्नता आती है। विभिन्नता का महत्व क्या है? विभिन्नता उत्पन्न होती है डीएनए में, जब डीएनए की कॉपी की जाती है तो उसमें थोड़ी सी त्रुटियां आ जाती है, एरर। डीएनए के अंदर कोडिंग होती है, उस कोडिंग में थोड़ी सी त्रुटियां या फिर एरर आ जाता है, जिसकी वजह से विभिन्नता आती है। अब विभिन्नता का क्या महत्व है, विभिन्नता क्यों जरूरी है, इस चीज़ को समझते हैं। देखिए, विभिन्नता एक प्रजाति की उत्तरजीविका के लिए जरूरी है। सामान्य तौर पर यह विभिन्नता बदलती हुई स्थिति में जीवों को जीवित रहने में मदद करती है। देखिए, उत्तरजीविका का क्या मतलब है? मान लीजिए एक बैक्टीरिया है, वो आज के दिन 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहता है एवरेज। अगर उसमें विभिन्नता नहीं आएगी और धरती का तापमान बढ़ गया तो वो आगे जाके नष्ट हो जाएगा, मर जाएगा। वहीं अगर उसमें विभिन्नता आती गई तो वो ज़्यादा टेम्परेचर को भी सहन कर सकता है। इसीलिए प्रजाति की उत्तरजीविका का अर्थ होता है अपनी प्रजाति को बचाए रखने के लिए जो विभिन्नता है वो महत्वपूर्ण होती है। समय के साथ यही त्रुटियां और विभिन्नता जैव विकास के लिए भी उत्तरदायी होती है। जैव विकास का अर्थ होता है जब ये बार बार एरर से त्रुटियां आती रहती हैं और जब लाखों करोड़ों सालों बाद नई नई प्रजातियों का जन्म होता है इन्हीं त्रुटियों की वजह से, इस प्रक्रिया को हम जैव विकास कहते हैं। तो जैव विकास के लिए भी जो विभिन्नता है वो महत्वपूर्ण है। अब इसके बाद आते हैं जनन के प्रकार। देखिए, जनन दो प्रकार का होता है। पहला होता है अलैंगिक जनन।
ब्रैकेट में लिखा हुआ एकल जीव से संतति, मतलब एक ऐसा जनन प्रक्रिया जिसमें केवल एक ही पेरेंट होता है, एक ही जनक होता है, दो की आवश्यकता नहीं होती, केवल एक ही पेरेंट की आवश्यकता होती है, उसको हम अलैंगिक जनन कहते हैं। वहीं दूसरी ओर होता है लैंगिक जनन। लैंगिक जनन में दो जीवों की आवश्यकता होती है, जिसमें एक नर जीव होता है और दूसरा मादा जीव होता है। लेकिन अलैंगिक जनन में ऐसा कुछ भी नहीं है, उसमें एक ही जीव से नई संतति उत्पन्न हो जाएगी। तो अलैंगिक जनन के बारे में पढ़ते हैं, फिर थोड़ी देर बाद के बाद हम लैंगिक जनन के बारे में पढ़ेंगे। अलैंगिक जनन की कुछ विधियां हैं। अलैंगिक जनन के बारे में आपने जान लिया कि एक जीव से संतति उत्पन्न होगी, उसमें मेल फीमेल नर मादा का कोई चक्कर नहीं होता, एक ही जीव से नई संतान उत्पन्न हो जाती है। तो इसमें अलग अलग विधियां हैं। सबसे पहली विधि का नाम है विखंडन। विखंडन के अंदर फिर दो विधियां होती है, द्विखंडन और बहुखंडन। दूसरी विधि का नाम है खंडन। देखिए विखंडन और खंडन दो अलग अलग है, इनके बीच में अंतर भी बताएंगे। तीसरी विधि का नाम है पुनरुद्भवन या फिर पुनर्जनन, इसको रिजनरेशन कहा जाता है। चौथी विधि का नाम है मुकुलन और पांचवी विधि का नाम है बीजाणु समासंग या फिर स्पोर फॉर्मेशन। अब एक एक करके हम इन विधियों को समझते हैं। सबसे पहले है विखंडन। देखिए जो विखंडन में दो बताया हमने, द्विखंडन और बहुखंडन। द्वि का अर्थ होता है दो और बहु का अर्थ होता है बहुत सारे। इसका अर्थ क्या हुआ? देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, विखंडन प्रक्रिया जो है वो एक कोशिकीय जीवों में होती है। वो जीव जो एक ही कोशिका से बनते हैं उनको कहा जाता है एक कोशिकीय जीव, जैसे कि अमीबा, लिस्मानिया, इन सब में विखंडन प्रक्रिया होती है। और द्विखंडन का अर्थ ये होता है कि जो एक जीव होता है, जो एक कोशिका है, जैसे यहाँ पर देखिए एक कोशिका है और लास्ट में जब संतति उत्पन्न होती है तो वहाँ पर दो संतति उत्पन्न हुई है। तो एक कोशिका से अगर दो संतति उत्पन्न होती है तो उस प्रक्रिया को हम द्विखंडन कहते हैं। ठीक है, अमीबा में होता है। अमीबा का जो प्रोसेस है वो किस तरह से चलता है मैं एक स्टेप से बताता हूँ। देखिए सबसे पहले नॉर्मल पोजीशन है, जब अमीबा मैच्योर हो जाएगा, परिपक्व हो जाएगा, तो उसका जो केंद्रक है वो थोड़ा सा इलोंगेटेड मतलब लंबा हो जाएगा और थोड़ी देर के बाद जो केंद्रक है वो विभाजित हो जाएगा और विभाजित होने के बाद दो अलग अलग कोशिकाएं बन जाएंगी। हर एक कोशिका एक नया अमीबा जीव है, इसको द्विखंडन कहते हैं। इसी तरह एक और जीव है जिसका नाम है लिस्मानिया, उसके अंदर भी यही प्रक्रिया चलती है जैसे अमीबा में चलती है, और उसके अंदर भी एक जीव से दो जीव बनते हैं, जैसा कि आपको इस चित्र में दिखाया गया है। ये भी द्विखंडन है। अब बात करें बहुखंडन की, तो जो बहुखंडन है वो पाया जाता है प्लाज्मोडियम में। और इसमें क्या होता है, इसमें देखिए जो एक कोशिका होती है, इस पहली स्टेज है, एक कोशिका है, ये परिपक्व होने के बाद इसमें बहुत सारे खंडन विखंडन होते हैं और बहुत सारी छोटी-छोटी कोशिकाएं बन जाती हैं और लास्ट में बहुत सारे जो नए संतति कोशिकाएं हैं वो उत्पन्न हो जाती हैं। यहाँ पर जो ओरिजिनल कोशिका थी, जो सबसे पहले वाली कोशिका थी, वो देखिए लास्ट वाले में ख़त्म हो जाती है, नष्ट हो जाती है और सारी की सारी नई कोशिकाएं आती हैं। वहीं द्विखंडन में ऐसा नहीं हुआ था। द्विखंडन में पहली वाली कोशिका के ही दो टुकड़े हुए थे, एक टुकड़ा एक जीव बना था, दूसरा टुकड़ा दूसरा जीव बना था। क्योंकि कई बार पेपर में द्विखंडन और बहुखंडन के बीच में अंतर पूछ लेता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। इसके बाद हम पढ़ते हैं दूसरी विधि जिसका नाम है खंडन। अब खंडन और विखंडन देखिए दोनों सेम सेम नाम है। विखंडन होता है एक कोशिकीय जीव में, पहले वाला जो हमने पढ़ लिया, और जो खंडन होता है वो बहुकोशिकीय जीव में होता है। इसको समझते हैं। देखिए बहुखंडन सॉरी खंडन जो है वो बहुकोशिकीय जीव में होता है। ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है ये स्पायरोगायरा नाम का जानवर है, सॉरी मतलब जीव है, स्पायरोगायरा नाम का जीव है। स्पायरोगायरा एक बहुकोशिकीय जीव होता है और इसके अंदर क्या होता है, जैसे ये परिपक्व होता है ये टुकड़ों में टूट जाता है और इसके जो भी टुकड़े टूटेंगे उससे एक नए जीव का निर्माण होता है, जैसा कि आपको इस चित्र में दिखाया गया है। इस विधि को खंडन कहते हैं। और ये विखंडन से ऐसे अलग है कि विखंडन एक कोशिकीय जीवों में होता है और खंडन जो है वो बहुकोशिकीय जीवों में होता है। इसके बाद अगली विधि है हमारे पास पुनरुद्भवन या फिर पुनर्जनन। देखिए पुनरुद्भवन और पुनर्जनन जो रीजनरेशन जिसको कहते हैं, इसमें और पहली वाली विधि में थोड़ा सा फर्क है। अगर कोई जीव, अगर कोई जीव किसी कारणवश उसके टुकड़े हो जाते हैं तो हर एक टुकड़ा नए जीव के रूप में विकसित हो जाता है। जैसे यहाँ पर प्लेनेरिया का एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये जो जीव है ये प्लेनेरिया है, प्लेनेरिया था, उसके किसी कारणवश तीन टुकड़े हो गए, तो हर एक टुकड़े ने अपने आप को डेवलप कर लिया एक नए प्लेनेरिया के रूप में, और जो एक प्लेनेरिया था उससे तीन नए प्लेनेरिया बन गए। इसको कहा जाता है पुनरुद्भवन या फिर पुनर्जनन। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने की है कि ये इस जीव ने अपने आप को खंडित या फिर खंडन नहीं किया, किसी कारणवश, किसी भी कारण से, किसी भौतिक कारण से हो सकता है कि ये टूट गया हो, तब इसके जो टुकड़े थे उससे नए जीव का निर्माण हुआ है। ये अंतर है खंडन में और पुनर्जनन में। इसी तरह से जो हाइड्रा जीव होता है, हाइड्रा, उसको आप काट दीजिए बीच में से, या फिर वो कट जाता है किसी और प्रोसेस की वजह से, किसी कारणवश कट जाता है, तो उसके दो टुकड़े हो जाएंगे, तो दोनों टुकड़े जो हैं वो अपने आप में एक नया हाइड्रा जो है वो उत्पन्न कर लेंगे। इस विधि का नाम है पुनर्जनन, ठीक है। और ये जो हाइड्रा जो हमने बताया है जीव, ये पुनर्जनन से भी जनन करता है, और एक और विधि है मुकुलन, उससे भी इसमें जनन प्रक्रिया होती है। अगला हमारे पास मुकुलन ही है।
देखिए, मुकुलन को इंग्लिश में बडिंग कहा जाता है। हाइड्रा जीव जो है, जो आपको दिख रहा है, इसके जब ये परिपक्व हो जाता है तो इसके शरीर से एक छोटा सा मुकुल निकल के आता है, जिसको इंग्लिश में बड कहा जाता है। छोटा सा मुकुल निकलेगा, आगे डेवलप होगा तो वो जो मुकुल है, जो बड है, वो थोड़ा सा और डेवलप होगा और थोड़ा थोड़ा हाइड्रा जैसा दिखने लगेगा। और थोड़े टाइम के बाद देखिए वो पूरी तरह से डेवलप होके और वो इस जीव से अलग हो जाता है। और अलग होगा तो आपके पास एक हाइड्रा पहले से था और एक हाइड्रा और बन गया। तो इस विधि का नाम मुकुलन है। और हाइड्रा के अलावा ये यीस्ट या फिर जो खमीर होता है, जिससे जलेबी बनाने में जिसकी मदद ली जाती है, उसमें भी मुकुलन विधि द्वारा जनन प्रक्रिया होती है। इसके बाद आता है बीजाणु समासंग या फिर स्पोर फॉर्मेशन। देखिए, यह विधि अक्सर जो ब्रेड के ऊपर फफूंद लगती है, जिसको ब्रेड मोल्ड या फिर राइजोपस कहा जाता है, उसमें पाई जाती है। ब्रेड मोल्ड के अंदर इस तरह की गोल संरचनाएं होती हैं जिसको कहते हैं बीजाणुधानी। इसके अंदर बहुत छोटे-छोटे बीज जैसी संरचनाएं होती हैं, लेकिन उनको बीजाणु कहा जाता है। बीज और बीजाणु में अंतर कई बार पेपर में पूछा जाता है कि भाई बीजाणु को बीज क्यों नहीं कह देते, या फिर बीज और बीजाणु में क्या अंतर है। तो बड़ी सिंपल सी बात है, बीजाणु छोटे होते हैं इसलिए उनका नाम बीजाणु है। और दूसरा, बीज जो होते हैं, पौधे के बीज होते हैं, उनके अंदर खाना स्टोर रहता है, जो उसके बीज पत्र होते हैं उनके रूप में उसके अंदर भोजन स्टोर रहता है, लेकिन बीजाणुओं में ऐसा कुछ भी नहीं होता, इसलिए इनको बीजाणु कहा जाता है। तो जो राइजोपस या फिर जो मैं बोल रहा हूँ ब्रेड मोल्ड, ब्रेड के ऊपर लगने वाली फफूंदी, उनके ऊपर ऐसी गोल संरचना होती है जिसको हम बीजाणुधानी कहते हैं। और जब ये परिपक्व हो जाती है तो ये जो बीजाणुधानी है टूट जाती है और जितने भी बीजाणु हैं वो फैल जाते हैं, जिससे और नए नए जो फफूंद हैं, जो फंगस हैं, वो उगाते हैं। तो ये जो प्रक्रिया है इसको कहा जाता है बीजाणु समासंग या फिर स्पोर फॉर्मेशन। ये सारे के सारे अलैंगिक जीवों के, अलैंगिक जनन के हमारे पास विधियां थी अलग-अलग, ठीक है। इसके अलावा जो पौधे होते हैं, अक्सर तो हम पौधे बीज से उगाते हैं, लेकिन फिर भी हमारे पास पौधों को उगाने के लिए एक अलैंगिक जनन की भी विधि है जिसको कायिक प्रवर्धन कहा जाता है। कायिक बना है काया से और काया का अर्थ होता है शरीर, ठीक है। तो शरीर के किसी हिस्से से अगर पौधे का, नए पौधे का जन्म कराया जाए तो उसको हम कायिक प्रवर्धन कहते हैं। जैसे कि पौधे के कायिक भाग से नए पौधे का निर्माण कायिक प्रवर्धन कहलाता है। जैसे आलू, आलू जो आप खाते हैं वो बीज नहीं होता, वो आलू का तना होता है, और अगर आप उसको मिट्टी में डाल देते हैं तो वहाँ से नया आलू का पौधा उगाता है। तो ये कायिक प्रवर्धन का उदाहरण है। शकरकंद जो आप खाते हैं वो एक जड़ होता है और उस जड़ से नए शकरकंद के पौधे को उत्पन्न किया जा सकता है। ये भी एक कायिक प्रवर्धन का हिस्सा है। उसी के तरह ब्रायोफिल्म नाम का एक पौधा होता है, उसके पत्ते से ही नए जो पौधे हैं वो उगाते हैं, जैसा कि आपको इस डायग्राम में दिख रहा है। पत्ते से से ही नए ब्रायोफिल्म के पौधे उगाते हैं। ये सारी की सारी विधियाँ कायिक प्रवर्धन कहलाती हैं। इसके अलावा आपने अक्सर देखा होगा कि जो नर्सरी होती हैं उनमें पौधे तैयार करते हैं, उनको परतन, कलम, रोपण आदि तरीकों से तैयार किया जाता है। बीज से उगाया नहीं जाता पौधे को, उसके लिए परतन, कलम या फिर रोपण विधि का इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि उपरोक्त विधियों के उपयोग करते हैं, अगर ये जो ऊपर विधियां दी हुई हैं परतन, कलम और रोपण, इनका अगर उपयोग करते हैं तो उसमें काफ़ी फ़ायदा होता है। पहला तो ये कि कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनके बीज बनते ही नहीं, उन्होंने अपने बीज बनने की क्षमता खो दी है, जैसे केले, तो उनको इन्हीं विधियों से उगाया जा सकता है। और दूसरा ये है कि इन विधियों से अगर किसी पौधे को तैयार किया जाता है तो उन पौधों के ऊपर जो फूल हैं और जो फल हैं वो बहुत जल्दी आ जाते हैं। अगर आप एक पौधा बीज से उगाते हो, मान लीजिए अमरूद का पौधा, तो उसको परिपक्व होकर उसके ऊपर फल लगने में कम से कम पाँच सात आठ साल लग जाएंगे। वहीं अगर आप एक नर्सरी से पौधा लाते हो जिसके ऊपर कलम चढ़ाया हुआ है या फिर वो परतन से या रोपण से तैयार किया हुआ है, तो उस पौधे के ऊपर एक या दो साल में ही फल लगना शुरू हो जाते हैं। तो इन विधि से लगाए हुए जो कायिक प्रवर्धन से जो पौधे लगाते हैं, या फिर मैं कहूँ कि जो कलम लगाए हुए पौधे हैं, उनके ऊपर फल और फूल जो हैं वो जल्दी आ जाते हैं। ये कायिक प्रवर्धन था। कायिक प्रवर्धन की जो विधियां हैं, जो हमने अभी बताया परतन, कलम आदि, इनको समझते हैं। देखिए सबसे पहली जो विधि है वो है परतन विधि। इसको लेयरिंग कहा जाता है। किसी पौधे की टहनी को घुमाकर, जैसे कि इस डायग्राम में दिखाया हुआ है, घुमाकर मिट्टी के अंदर दबा दिया गया, तो जिस हिस्से में दबाया जाता है वहाँ से जड़ें चालू हो जाती हैं और फिर इस हिस्से को काट दिया जाता है। तो एक जो पौधा पहले से था वो तो है, और एक आपके पास नया पौधा प्राप्त हो गया। इस विधि को हम परतन या फिर लेयरिंग कहते हैं। आजकल एक और नई विधि आई है परतन की ही, उसको एयर लेयरिंग कहा जाता है। उसमें मिट्टी में दबाते नहीं है पहले वाले की तरह। इसमें क्या करते हैं, किसी पौधे का जो तना होता है, किसी टहनी का जो ऊपर छिलका होता है, उसको उतार के उसके ऊपर मिट्टी वगैरह बांध दी जाती है और फिर वहीं पर देखिए, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ जड़ दिखाई देंगी, वहीं से जड़ निकलना शुरू हो जाती है। फिर इस पौधे को यहाँ से काट कर, इस जगह से काट कर दूसरे जगह पर रोप दिया जाता है। इसको एयर लेयरिंग कहा जाता है। ये परतन का ही एक प्रकार है। इसके अलावा कुछ पौधे की टहनियाँ काट कर अगर उसको हम लगा दें तो उन टहनियों से जड़ और ऊपर पत्तियां आनी शुरू हो जाती हैं। ये जो विधि है, इस विधि का नाम है रोपण। और इसके अलावा जो आखिरी विधि है वो हमारे पास कहलाती है कलम बांधना। कलम बांधने के लिए हमें दो पौधों की आवश्यकता होती है। एक वो पौधा जिसके नीचे जड़ होती है, उसको रूट स्टॉक या फिर स्टॉक कहा जाता है। वहीं एक दूसरा उसके ऊपर हिस्सा लगाया जाता है दूसरे पौधे का, उसको हम स्कियोन कहते हैं। इस तरह से तैयार किया हुआ जो पौधा है उसके ऊपर फल और फूल बहुत जल्दी आ जाते हैं। ये कलम विधि है।
इसके बाद आते हैं हमारे पास लैंगिक जनन। लैंगिक जनन के बारे में हमने आपको बताया, ऐसी जनन प्रक्रिया जिसके अंदर दो जीवों की आवश्यकता होती है, एक नर जीव होता है और दूसरा मादा जीव होता है, और दोनों मिलकर नई संतति जो है वो उत्पन्न करते हैं। नर जीव होता है और मादा जीव होता है और उनसे नई संतति या नया जीव जो है वो उत्पन्न होता है। लेकिन यहाँ पर एक समस्या है। देखिए, एक नर जीव के पास मान लीजिए एक डीएनए है, मान लीजिए कि एक डीएनए है, मादा जीव के पास भी एक डीएनए होगा, तो जो संतान होगी उसके पास टोटल डीएनए हो जाएंगे दो। लेकिन अगर इसके पास दो हो जाएंगे तो इसकी आने वाली जो संतान उसके पास चार हो जाएंगे। इसका मतलब कि इस विधि में कुछ ना कुछ गड़बड़ है। इसका समाधान है अर्धसूत्री विभाजन। कोशिका विभाजन कक्षा नौवीं में आया था, उसमें दो प्रकार के विभाजन थे, समसूत्री और अर्धसूत्री। अर्धसूत्री विभाजन हमारे लिए जरूरी है, इसको समझ लेते हैं। एक ऐसा कोशिका विभाजन जिसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, मतलब जो कोशिका विभाजित होती है तो गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। जैसे कि हमारे शरीर की कोशिकाओं में छियालीस गुणसूत्र होते हैं, तो उसका अगर अर्धसूत्री विभाजन करेंगे तो जो नई कोशिका बनेगी उसमें केवल और केवल तेईस गुणसूत्र ही होंगे। ऐसे गुणसूत्र को अर्धसूत्री विभाजन कहा जाता है और इस विभाजन से विशेष कोशिका जिन्हें युग्मक कोशिका कहा जाता है उनका निर्माण होता है। युग्मक कोशिका का निर्माण अर्धसूत्री विभाजन से होता है और युग्मक कोशिका में नॉर्मल कोशिका से आधे गुणसूत्र होते हैं। जैसे कि मानव की बात करूं, मानव के शरीर की कोशिकाओं के अंदर छियालीस गुणसूत्र होते हैं, लेकिन जो युग्मक कोशिकाएं होती हैं उसके अंदर तेईस गुणसूत्र होते हैं। तो युग्मक कोशिका का फायदा क्या हुआ देख लीजिए। नर युग्मक और मादा युग्मक दोनों मिलकर युग्मनज और उसके बाद भ्रूण, उसके बाद नई संतति उत्पन्न करते हैं। उसका फायदा ये हुआ कि नर युग्मक के पास आधा डीएनए होता है, मादा युग्मक के पास आधा डीएनए होता है और दोनों मिलकर एक डीएनए बनाते हैं। इस तरह से जो डबल डीएनए वाली बात थी वो वहीं पे रह गई और हर पीढ़ी में जो भी जीव उत्पन्न होता है उसके पास एक ही डीएनए होता है। अगर मैं गुणसूत्रों की बात करूं तो जैसा कि मैंने बताया, नर युग्मक में तेईस गुणसूत्र होंगे, मादा युग्मक में तेईस गुणसूत्र होंगे, तो जो युग्मनज जो बना है उसके अंदर वापस से छियालीस गुणसूत्र हो जाते हैं और नॉर्मली भी इंसान के अंदर जो बाकी कोशिकाएं होती हैं उनमें छियालीस गुणसूत्र ही पाए जाते हैं। तो यहाँ पर वो जो डीएनए और गुणसूत्र वाली प्रॉब्लम है उसका हल निकाल लिया गया। यहाँ पर पढ़िए, नर युग्मक और मादा युग्मक का मिलना निषेचन कहलाता है। जब नर और मादा युग्मक मिलते हैं तो उसको निषेचन कहते हैं और निषेचन से युग्मनज कोशिका बनती है। दोनों के मिलने से एक कोशिका बनती है जिसको युग्मनज कहा जाता है, जिसमें गुणसूत्रों की संख्या पुनः सामान्य कोशिका के समान हो जाती है। जैसे मैंने बताया तेईस तेईस मिलके छियालीस बन गए।
नर युग्मक जो होता है, चाहे वो पौधों में हो, चाहे वो इंसानों में हो, चाहे किसी जानवर में हो, वो एक गतिशील जनन कोशिका है, मतलब वो गति करती है। वही जो मादा युग्मक कोशिका होती है उसके अंदर भोजन भंडारित रहता है, भोजन का स्टोरेज रहता है उसके अंदर। नर युग्मक कोशिका हमेशा छोटी होती है और मादा युग्मक कोशिका हमेशा बड़ी होती है। दोनों में अंतर समझ में आ गया। नर युग्मक घूमने फिरने का काम करता है, मादा युग्मक के अंदर भोजन भंडारित रहता है, भोजन स्टोर रहता है। इसके बाद पौधों के अंदर जो लैंगिक जनन होता है उसको समझते हैं। पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, पुष्पी पौधों का अर्थ होता है वो पौधे जिनके फूल लगते हैं, उन पौधों में लैंगिक जनन होता है। तो उस लैंगिक जनन को समझने से पहले हम सबसे पहले पुष्प के भागों को समझ लेते हैं कि फूल के अंदर क्या-क्या भाग होते हैं। देखिए, फूल के अंदर जो रंग बिरंगी आपको पंखुड़ियाँ दिखती है उनको पंखुड़ी कहा जाता है, ठीक है। पंखुड़ी का मुख्य काम ये होता है कि ये अपनी ओर मधुमक्खी और कीट पतंगे जो होते हैं, भंवरे जो होते हैं, उनको अपने रंगों से अपनी ओर आकर्षित करती है। फूल के नीचे जो छोटी-छोटी हरी पत्तियां होती हैं उनको बाह्य दल कहा जाता है। ये बाह्य दल का काम होता है जब फूल खिल नहीं पाता, खिला हुआ नहीं होता, जब कली के रूप में होता है तो उसकी प्रोटेक्शन का काम करता है ये बाह्य दल। हर फूल के सेंटर में एक सिंगल अकेली एक स्ट्रक्चर होती है, वो स्ट्रक्चर उस फूल का फीमेल पार्ट है, मतलब मादा भाग है। उस मादा भाग का सबसे टॉप का हिस्सा कहलाता है वर्तिकाग्र, बीच वाले हिस्से को वर्तिका कहते हैं और जो सबसे नीचे हिस्सा है उसको अंडाशय कहते हैं। और ये तीनों हिस्से मिलकर स्त्री केसर बनाते हैं। स्त्री केसर फूल का फीमेल भाग है, मादा भाग है। वहीं फूल के अंदर बाकी, जैसे इस फूल में दो स्ट्रक्चर दिखाई हुई हैं, बाकी फूलों में बहुत सारे स्ट्रक्चर होती है इस प्रकार की। ये पौधे का या फूल का मेल भाग है, नर भाग है। इसका ऊपर वाला हिस्सा परागकोश कहलाता है जिसके अंदर बहुत सारे परागकण रहते हैं, और नीचे वाला हिस्सा इसका तंतु कहलाता है। और ये दोनों मिलकर पुंकेसर बनाते हैं। पुंकेसर फूल का नर भाग है। ध्यान रखिएगा, मादा भाग का नाम है स्त्री केसर और जो नर भाग है उसका नाम है पुंकेसर। ये पुष्प के भाग हैं। अक्सर पेपर में पूछा जाता है कि पुष्प का या फूल का एक नामांकित चित्र बनाइए, तो उस नामांकित चित्र में आपने ये सारे के सारे जो नाम हैं वो जरूर से लिखने होते हैं, ठीक है, इसलिए इसको याद रखिएगा। इसके बाद आता है उभयलिंगी पुष्प और एकलिंगी पुष्प। फूलों के दो प्रकार होते हैं, एक उभयलिंगी पुष्प कहलाता है, वो फूल जैसे आपको ये वाला दिख रहा है, वो फूल जिसके अंदर मेल भाग सॉरी फीमेल भाग और मेल भाग दोनों के दोनों भाग एक ही फूल के ऊपर होते हैं, उसको उभयलिंगी पुष्प कहते हैं। मेल और फीमेल दोनों एक ही पुष्प के ऊपर हों, उभयलिंगी पुष्प कहलाएगा। वहीं कुछ पुष्प ऐसे होते हैं जिनके ऊपर या तो केवल मेल भाग ही मिलता है जैसे पहले वाला है, या केवल फीमेल भाग ही मिलता है जैसे कि दूसरे वाला है। ऐसे पुष्पों को हम एक लिंगी पुष्प कहते हैं। उभयलिंगी पुष्प के उदाहरण है जैसे टमाटर, भिंडी का फूल है।
वहीं एक लिंगी पुष्प जितने भी लगभग हमारे जो बेल वाले पौधे होते हैं, जैसे लौकी हो गया, तुरई हो गया, ककड़ी हो गया, इन सब के अंदर एक लिंगी पुष्प पाए जाते हैं। जैसे पपीता हो गया, उसमें भी एक लिंगी पुष्प पाया जाता है। इसके बाद आता है परागण। परागण, देखिए परागकण और परागण दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। परागकण तो हमारे जो परागकोश होता है उसमें पाए जाते हैं, और परागण क्या होता है? परागण एक विधि है परागकण का वर्तिकाग्र तक जाना। जो परागकण है वो उनका वर्तिकाग्र तक जाने की जो प्रक्रिया उसको परागण कहते हैं। इसको एक डेमोन्स्ट्रेशन से समझते हैं। देखिए पहले वाले चित्र में आप अभी अपना ध्यान इस चित्र पे रखिए। इस वाले चित्र में जो नीले रंग में है परागकोश के अंदर आपको परागकण नजर आ रहे होंगे, नीले गोल गोल जो हैं। ये अगर किसी भी कारण से, हवा से, पानी से, मधुमक्खी की वजह से या भंवरे कीट की वजह से अगर परागकोश से और ये वर्तिकाग्र तक जाते हैं, अगर परागकोश से ये वर्तिकाग्र तक जाते हैं तो इस प्रक्रिया का नाम परागण कहलाता है। और अगर सेम फूल का, जैसा कि सबसे पहले केस में हो रहा है कि उसी फूल का परागकण है और उसी फूल के वर्तिकाग्र तक जाता है, तो उसको हम स्वपरागण कहते हैं। स्वपरागण सेल्फ पोलिनेशन, मतलब सेम फूल। वहीं अगर दूसरी ओर अगर आप इन दो डायग्राम के ऊपर नज़र मारें, इन वालों के ऊपर, तो एक पुष्प का परागकण दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र तक जा रहा है, पहले वाले का परागकण दूसरे वाले के ऊपर जा रहा है। इस प्रक्रिया को हम परपरागण कहते हैं। परपरागण मतलब एक का जो परागकण है वो दूसरे फूल के ऊपर जाएगा, इसको हम परपरागण कहते हैं। अब देखिए परागण के बाद जो प्रक्रिया चलती है, असल में जो जनन प्रक्रिया होती है जिससे बीज और फल का निर्माण होता है, वो किस तरह से काम करती है, इसको समझते हैं। ये जो आपको दिख रहा है ये परागकण है। जैसे ही परागकण <clears throat> वर्तिकाग्र पर पहुंचता है तो वर्तिकाग्र के अंदर वो मूव करता है नीचे की ओर, और इस मूवमेंट से वहाँ पर एक नाली जैसी संरचना, एक नलकी या फिर एक रास्ते जैसी संरचना बन जाती है जिसको पराग नली कहा जाता है। जो अंडाशय होता है, अंडाशय के अंदर दो ध्रुवीय नाभिक और साथ में अंड कोशिकाएं होती हैं। तो जैसे जैसे जो परागकण है वो आगे बढ़ता है, तो जैसे ही वो अंडाशय के पास पहुंचता है उसके अंदर से स्पर्म सेल निकलती है। दो स्पर्म सेल निकलती है एक परागकण से। उनमें से एक जो स्पर्म सेल है वो तो ध्रुवीय नाभिक के साथ जाके मिलेगी, और जो दूसरी स्पर्म सेल है वो आपकी अंडकोशिका के साथ मिलती है। जो ध्रुवीय नाभिक के साथ और इनके साथ मिलती है तो यहाँ पर द्विनिषेचन होता है, मतलब double fertilisation होता है। एक परागकण से दो स्पर्म सेल निकलते हैं, एक ध्रुवीय नाभिक से मिलेगी, दूसरी अंडकोशिका से मिलेगी। इसी ये जो प्रक्रिया है इसके अंदर दो बार निषेचन हुआ है तो इसको द्विनिषेचन कहते हैं।
नर और मादा युग्मक मिलकर युग्मनज बनाते हैं, जो विभाजित होकर भ्रूण और आखिरी में बीज का निर्माण करते हैं। जब ये दोनों आपस में मिलते हैं, अंड कोशिका और स्पर्म सेल मिलते हैं, तो पहले युग्मनज बनता है। निषेचन के बाद युग्मनज जब डेवलप होगा और ज़्यादा विभाजन होगा तो भ्रूण बनेगा, और भ्रूण जो है वो आखिरी में बीज का निर्माण करता है। और जो अंडाशय है, जो अंडाशय वाला हिस्सा है जो आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये जो गोल वाला हिस्सा है, ये अल्टीमेटली लास्ट में जाके फल के रूप में विकसित होता है और उसका फल बन जाता है। अब बीज बनने की प्रक्रिया तो हमने समझ ली यहाँ पर। अब बीज से नए नया पौधा किस तरह से उत्पन्न होता है वो समझ लेते हैं। बीज से नवोद्भिद या फिर नए पौधे तक। देखिए, बीज के अंदर तीन हिस्से होते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पर। एक हिस्सा जब बीज को उगाया जाता है, अंकुरित किया जाता है, तो एक हिस्सा होता है जो नीचे की ओर गति करता है धरती के अंदर, उसको मूलांकुर कहा जाता है। मूल मतलब जड़, अंकुर मतलब अंकुर। मूलांकुर भावी जड़ का काम करता है, मतलब इन फ्यूचर वो डेवलप होके जड़ बनेगा पौधे की। वहीं एक हिस्सा ऊपर की ओर मूवमेंट करता है, इसको प्रांकुर कहा जाता है। प्रांकुर या फिर भावी तना, मतलब फ्यूचर में वो तना बनेगा। और वहीं उसके अंदर दो या एक बीज पत्र होते हैं। बीज पत्र वो हिस्सा है जिसके अंदर खाना स्टोर रहता है। खाने स्टोर का क्या मतलब है? देखिए, पौधे तो अपना खाना स्वयं बना लेते हैं, लेकिन जब किसी बीज को आप धरती में उगाते हो तो उसको डेवलप होके प्रकाश संश्लेषण वाली स्टेज तक आने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है। मान लीजिए दस दिन में एक पौधा अंकुरित होके उसकी पत्तियाँ आती हैं, जब तक पत्तियाँ नहीं आएंगी तब तक वो अपना खाना नहीं बना पाएगा। तो जब तक उसकी जो भोजन की आवश्यकता है वो इन बीज पत्रों से ही पूरी की जाती है। इस तरह से बीज से नया पौधा जो है वो उत्पन्न होता है और जो पौधे हैं उनके अंदर लैंगिक जनन होता है। इस वीडियो में हम सिर्फ इतना ही समझेंगे। इसका सेकंड पार्ट जो आएगा उसके अंदर हम मानव में जो जनन प्रक्रिया होती है लैंगिक जनन की, उसके बारे में समझेंगे। Thank you.